हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सूरज योगी और मैं आपका स्वागत करता हूं मेरी यूट्यूब चैनल HATKEKnowledge में। आज दोस्तों हम एक ऐसी टेक्नोलॉजी के बारे में बात करने वाले हैं जिसको हम यूज़ तो हर रोज़ करते हैं, लेकिन उसके बारे में हम बहुत ज़्यादा जानते नहीं हैं। जैसे कि आपने टाइटल में पढ़ ही लिया है, आज हम बात करने वाले हैं fingerprint sensor के बारे में। मेहरबानी करके पिज़्ज़ा के सामने ध्यान न दें क्योंकि वो नकली है। आजकल दोस्तों हमारे हाथ में जो स्मार्टफोन रहता है उसके अंदर हमारा fingerprint scanner होता है। ये fingerprint scanner फ़ोन के बैक साइड में होता है या तो फिर होता है फ्रंट साइड स्क्रीन के अंदर। तो क्या दोस्तों आप जानते हो sensor कितने टाइप के होते हैं? क्या आप ये जानते हो और वो किस हिसाब से काम करते हैं? ये जानते हो वो कैसे कैसे काम करते हैं? तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में मैं हर एक sensor के बारे में बहुत ही डिटेल में बताऊंगा और हर एक sensor किस हिसाब से काम करता है ये भी आपको यहाँ पे पूरा समझाऊंगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और अगर मेरे चैनल पे आप फर्स्ट टाइम आए हो और अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल के आइकन के बाजू में जो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उसको दबा के प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं हमारे वीडियो में। तो मैं आपको सबसे पहले ये बता देता हूँ कि fingerprint sensor तीन टाइप के होते हैं। एक optical fingerprint scanner, दूसरा capacitive fingerprint scanner और तीसरा ultra Sonic fingerprint scanner. तो चलिए आज मैं आपको हर एक टाइप के sensor के बारे में बहुत ही डिटेल में समझाऊंगा। आप मेरी चाय की चिंता मत करिए, ये चाय ठंडी नहीं होगी, ये जादुई कप में पड़ी हुई है। ये जब तक वीडियो खत्म नहीं होगा तब तक ठंडी नहीं होगी। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं optical fingerprint scanner के बारे में। क्या दोस्तों आपने ये optical fingerprint scanner देखा है? कुछ याद आ रहा है आपको? चलिए मैं आपको सबसे पहले एक इमेज दिखाता हूँ, शायद आपको कुछ याद आ जाए। दोस्तों इस फोटो को थोड़ा ध्यान से देखिए, अभी कुछ याद आ रहा है? जी जी हाँ दोस्तों, आपने बराबर सोचा है। ये आपने देखा है आधार कार्ड की ऑफिस में, जहाँ पे हमको हमारी उंगली की इमेज देनी पड़ती है। अब देखते हैं दोस्तों ये काम कैसे करता है। जब आप इस scanner के ऊपर उंगली रखते हो तब लाइट बीम रिसीवर पे आपकी उंगली की एक इमेज बन जाती है, ताकि जब कभी भी आप दूसरी बार उसके ऊपर उंगली रखोगे तब ये क्या करेगा, उसने जो पहले से एक इमेज बनाई होती है उसके साथ आपकी उंगली को मैच करेगा और जब ये मैच हो जाएगा तब आपको एक्सेस मिल जाएगा। लेकिन सुरक्षा के मामले में ये fingerprint scanner इतना सुरक्षित नहीं है, क्योंकि ये आपकी उंगली की पैटर्न को नहीं बल्कि उसकी इमेज को मैच करता है। इसलिए अगर क्या होगा, अगर किसी scanner के ऊपर आपकी उंगली की फोटो रख दी जाएगी तो भी वो उसको स्कैन करके मैच कर देगा और उसका एक्सेस दे देगा। इसलिए ये सुरक्षा के मामलों में इतना सुरक्षित नहीं माना जाता है।
तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं दूसरे टाइप के स्कैनर की, जिसका नाम है capacitive fingerprint scanner, और ये कैसे काम करता है ये हम डिटेल में जानते हैं। दोस्तों, इस टाइप के सेंसर हमारे स्मार्टफोन के बैक साइड में होते हैं। जिस एरिया पे हम टच करते हैं उस एरिया के नीचे हजारों की संख्या में कंडक्टर्स होते हैं। जब हम हमारी उंगली उसके ऊपर रखते हैं या उसको हम टैप करते हैं, वो टाइम पे ये सभी कंडक्टर्स एक्टिव हो जाते हैं और कई सारे इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल पैदा होते हैं। और जैसे ही हमारी उंगली की लकीरें उससे मैच हो जाती है तब हमको एक्सेस मिल जाता है। आज के समय की सभी बड़ी मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां जैसे कि सैमसंग, नोकिया, एप्पल, शाओमी, ये सभी कंपनियां अपने फ़ोन में इसी टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं इस टेक्नोलॉजी के सबसे बड़े दो फायदे की, जिसमें पहला फायदा ये है कि ये टेक्नोलॉजी इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल पे काम करती है, जिसकी वजह से इसकी स्पीड बहुत ही ज़्यादा है। और अब बात करते हैं दूसरे फायदे की, ये टेक्नोलॉजी आपकी उंगली की इमेज पे काम नहीं करती है, लेकिन उसकी इलेक्ट्रॉनिक रीडिंग पे काम करती है। इस वजह से ये सुरक्षा के मामले में बहुत ही अच्छी मानी जाती है। दोस्तों, अब बात करते हैं ultrasonic fingerprint scanner के बारे में। दोस्तों, इस सेंसर में साउंड वेव्स की मदद ली जाती है। जब हम स्कैनर के ऊपर उंगली रखते हैं तब स्कैनर के नीचे एक डिवाइस होती है। इस डिवाइस को बोला जाता है अल्ट्रासोनिक ट्रांसमीटर। ये अल्ट्रासोनिक ट्रांसमीटर दोस्तों क्या करता है, जब हम स्कैनर के ऊपर उंगली रखते हैं वो टाइम पे ये अल्ट्रासोनिक ट्रांसमीटर उसके अंदर से साउंड वेव्स छोड़ता है, जिस साउंड वेव्स की मदद से हमारे उंगली की एक इमेज बनती है। ये इमेज जब सही से मैच हो जाती है तब हमको एक्सेस मिल जाता है। ये टेक्नोलॉजी दोस्तों बहुत ही नई टेक्नोलॉजी है, इसलिए अभी ये स्लो है, लेकिन इन फ्यूचर इस टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव किया जाएगा। दोस्तों रुकिए रुकिए, अभी बंद मत करना, क्योंकि अभी हम बात करने वाले हैं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की। दोस्तों अभी आपने देखा होगा कि अभी मार्केट में जो भी लेटेस्ट मोबाइल आ रहे हैं उसके अंदर जो fingerprint scanner जो रहता है वो मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर ही रहता है। इस टेक्नोलॉजी को बोलते हैं in display scanner. दोस्तों ये टेक्नोलॉजी बहुत ही नई टेक्नोलॉजी है और ये टेक्नोलॉजी सिर्फ एमोलेड स्क्रीन में ही काम करती है, क्योंकि दोस्तों एमोलेड स्क्रीन की खासियत ये होती है कि उसके अंदर बैकलाइट फीचर नहीं होता है और ये ट्रांसपेरेंट होती है। इसके अंदर optical fingerprint scanner होता है, जिसके अंदर से रेज बाहर निकलती है, मतलब कि किरणें बाहर निकलती है, जो हमारी उंगली की इमेज बनाकर हमको एक्सेस प्रदान करता है। दोस्तों मैंने आपको सभी टाइप के सेंसर के बारे में डिटेल में समझा दिया है, तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.